नादरीन, आप देख रहे हैं Crime Time News. मैं हूँ आपका दोस्थ खैसर गाज यूरेची क्राइम न्यूज. हरतरह जी खबर के तो देने के लिए हमारे चानल को आईके सब्सक्राइब करें और देखते रहे हैं Crime Time News. अजिसकल या साइमा करो लाएगा? या साइसा, या से रोट पी इन वाई? वाई आम मार्दी ने आंगा जा बादए ये? जो अब डो यहारा उपया, बादै suis यहारण शवी जो अवारा आपि यहारण भान से अच्छीरी अगी आफिए आफिए और ड़स को बात रहे हैं आजे जाते हैं रशी मारते हैं इक आफ़ी जा रहे है अएच्छ नहीं अगते हैं जो है आफिए आफिए जो जुझे है views and views in सब्स Benton अपये इम सब्स Natal में काली ऊपकमिंग काली में जो जो एडिट एडेटेड लोग है फिर उन लोग पूरा गर पर रहे के आखरी नहेदा है आसपास में जो बसी। जो गरीब को जो खरना लोग का तरफ से जो परसनली उन लोग करके हमारे कुछ सोसाइटी को तक हल्प करके अभी तक लेकर हैं वो सैंटेजेशन के लिए भी थाई बार बोलने से अजीज साब और तोफिक साब लोग साथ देने से सैंटेजेशन भी करा जो सोशल डिस्टेंस मइंटेंगे मास्क मैंटेंगे में जो सर्वीस दे रहें एटा हैं मितक अहमीड अहमीड वखील साब और त्रफिक साहब लोग हमारे कुछ मदद करने से बहुत से जो अजीज साब वो तोफिक साहब लाग जो सुपोर्ट करने से हम लोगो जो एक्टिविटीज कर ले रहे हैं लोग को हमारे युनिविर्सिटी कालने तरफ से तोफिक भाय को अजीज साफ को हम लोग ठैक्स बोल रहे हैं ये युनिविर्सिटी कॉलिनी युनिविर्सिटी व्यू कॉलिनी जो है 2016 में डेवलप हुई है और अजीज भाई 2016 से हमारे साथ जो है ना माशालला ताउन कर रहे हर चीज के लिए जैसे रोड है पानी है हर मेनॉल है धकन वगयरा जो भी खराब होते हैं अजीज भाई को फ अपने खर्चे से और हर चीज जो है ताउन करते हैं जैसा हम लोग कुछ भी प्रॉब्लम रहा जैसा है इस महने में कुछ गरीब गुर्बा को सुसाइटी वाले जो है खाना खिलाना चाहरे तो अजीज भाई एक जगा बताए कि वह एक आरमगड़ पे है एक काटेजन में के एरिया है और जलाल बाबा नगर में है और अजीज भाई की वज़े से हम लोग वो एरिये में जाके घरीब गुर्बा लोगों को बोलते हो खाना भी खिला रहे माशाला अजीज भाई का ताउन ऐसा है इस कॉलनी पे हर चीज के लिए कभी भी आधी रात 24 घंटे में कभ करते रहते हैं कि हर चीज के लिए कुछ चीज होना एक मिनिट के अंदर हमारे पास आ जाती सुसाइटी के पास हम तौफिग भी का साथ साथू का भी शुकर गुजार है हर सुसाइटी के मेंबर आपको और अजीज भाई को दोनों को शुकर शुक्रिया कहते हैं असलाम आलेकों रहमेता हमारे प्रेसिडेंट साब से थोड़ा बात कर ली है